हे एवरीवन, मैं हूं गौरव मिश्रा और आपका स्वागत करता हूं Magnet Brains पे। आज हम आ गए हैं एक और नए Video के साथ जो कि हमारे quadrilateral chapter के अंदर Video नंबर 4 है और इस Video के अंदर हम डिस्कस करने जा रहे हैं आपके थ्योरम्स को जो कि आपके NCERT के रिस्पेक्ट में है। आज की Video में हम डिस्कस करने वाले हैं theorem 8.1 से लेकर theorem 8.7 तक सब कुछ। हम देखेंगे आज की Video में कि theorem 8.1 से लेकर 8.7 तक के स्टेटमेंट्स क्या हैं और उनके प्रूफ क्या हैं और उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस कैसे आपको एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। जो Video नंबर 3 थी उसके अंदर हमने डिस्कस कर लिया था कि quadrilateral का एंगल सम प्रॉपर्टी क्या होता है और इस Video में हम इस नई चीज को डिस्कस करने जा रहे हैं। पर स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बात बता दूं कि Magnet Brains आपको प्रोवाइड करता है 100% free education and quality education. अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि Magnet Brains पे आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरीके का पेमेंट या सब्सक्रिप्शन लेने की जरूरत नहीं है। आपके लिए सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट एक्सेसिबल है और अवेलेबल है। एक और इंपॉर्टेंट बात है, अगर आप Magnet Brains के सारे कंटेंट को ऑर्डर वाइज सीक्वेंस में देखना चाहते हो, टीचर वाइज, चैप्टर वाइज या बुक वाइज, तो आप Magnet Brains की वेबसाइट को विजिट कर सकते हो जो कि है www.magnetbrains.com। And in fact one more important thing जो कि अभी अभी आई है, ये कुछ ऐसा है कि अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हो और कहीं ना कहीं इंग्लिश लैंग्वेज में Maths सीखने में, साइंस सीखने में या बाकी सब्जेक्ट सीखने में भी दिक्कत होती है आपको, तो कोई टेंशन की बात नहीं है। Magnet Brains आपके लिए लेके आया है Magnet Brains हिंदी। ये नया यूट्यूब चैनल आप हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए बनाया गया है, जहां पे सारा का सारा कंटेंट क्वालिटी वही है, बस सब कुछ आपके लिए हिंदी मीडियम में अवेलेबल करवाया गया है। तो जल्दी जाइए उस चैनल को भी चेकआउट करिए। चलो अब ये सारी अच्छी बातें हो गई, अब हम स्टार्ट करते हैं हमारे Video को, जहां पे हम क्या डिस्कस करने जा रहे हैं, properties of a parallelogram, theorem 8.1 to theorem 8.7। तो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं theorem 8.1 से। पहले इसका स्टेटमेंट देख लेते हैं। क्या है स्टेटमेंट? स्टेटमेंट है a diagonal of a parallelogram divides it into two congruent triangles. बड़ा सिंपल सा स्टेटमेंट है। स्टेटमेंट ये कहता है कि अगर आपके पास एक parallelogram है और अगर आपने उसमें एक डायगोनल बनाया है तो जो दो ट्रायंगल्स बनेंगे वो दोनों आपस में क्या होंगे, वो दोनों आपस में कॉन्ग्रुएंट होंगे। जैसे कि यहां पे मैंने एक parallelogram बनाया है, ये parallelogram का नाम क्या है? parallelogram का नाम है आपके पास ए बी सी डी। ध्यान से देखिएगा, इसमें एक डायगोनल कौन सा बनाया है? डायगोनल मैंने ए सी बनाया है। दो ट्रायंगल बने हैं यहां पे। कौन से दो ट्रायंगल बने हैं? एक ट्रायंगल आपको दिख रहा होगा नीचे वाला, ये ट्रायंगल का नाम आप रख सकते हो ए बी सी, एक ये ट्रायंगल दिखा और एक ट्रायंगल आपको ऊपर में दिख रहा होगा जिसका आप नाम चाहो तो रख सकते हो, ऐसा है। और नाम तो ऑब्वियसली बात है रखेंगे हम सी डी ए, ये सी है, ये डी है, ये ए है। तो आपको दो ट्रायंगल दिख गए। ये दोनों ट्रायंगल आपस में कैसे होंगे? कॉन्ग्रुएंट होंगे। ऐसा कौन सा कहता है, ऐसे कौन सी प्रॉपर्टी कहती है? तो theorem 8.1 कहता है। तो हम लिख देंगे कि जो हमारा ट्रायंगल ए बी सी है ये कॉन्ग्रुएंट है। किसके कॉन्ग्रुएंट है? ट्रायंगल सी डी ए के। This is according to the theorem 8.1। और इसी चीज को हमें यहां पे करना क्या है, हमें यहां पे प्रूफ करना है। अब होता क्या है, कुछ बच्चे बोलते हैं इसमें कि सर हमारे पास दो डायगोनल्स हो सकते हैं, एक डायगोनल एसी हो सकता है, दूसरा डायगोनल बीडी हो सकता है, तो कौन से केस में कौन सा ट्रायंगल ले और किसको किसके कॉन्ग्रुएंट बोले, सर वो एक बार आप बता दो। तो मैं वो एक बार आपको बता देता हूं कि जब आप डायगोनल एसी लेंगे तो कौन सा ट्रायंगल बोलेंगे कॉन्ग्रुएंट, और जब आप डायगोनल बीडी लेंगे तो कौन सा ट्रायंगल आप बोलोगे कॉन्ग्रुएंट। बड़ा सिंपल सा फंडा है, देखिएगा। मान लीजिए यहां पे इस डायग्राम के रिस्पेक्ट में बात कर रहा हूं, यहां पे ऑलरेडी कौन सा डायगोनल दिया हुआ है, एसी डायगोनल दिया हुआ है। कौन से दो ट्रायंगल्स बन रहे हैं तो हम पहले बना लेते हैं। एक ट्रायंगल आपके पास है यहां पे ए बी सी, देखो एक ट्रायंगल है आपके पास ए बी सी, नीचे वाला ट्रायंगल। एक ट्रायंगल ऊपर से है, क्या है ये ट्रायंगल? दूसरा ट्रायंगल है ऊपर से जिसका नाम है सी डी ए। देखो ये दो ट्रायंगल्स हो गए। अब आपको किसको किसके कॉन्ग्रुएंट बोलना है तो इसमें छोटी सी बात याद रखनी है। मान लो मैंने इस ट्रायंगल को ऐसे नाम रखना दिया ए बी सी, कैसे नाम रखा है मैंने ऐसे ए बी सी। अब इस ट्रायंगल का नाम क्या रखना पड़ेगा मुझे, देखो ये ऑर्डर है ना, ए से बी गया, बी से सी गया, तो इसी ऑर्डर को यहां पे फॉलो करो, सी से डी जाओ और डी से ए जाओ। तो क्या नाम रख दोगे यहां पे ट्रायंगल का, ट्रायंगल सी डी ए, और इन दोनों को आपस में क्या कर दोगे आप, कॉन्ग्रुएंट कर दोगे। ऑर्डर याद रखोगे तो बड़ी आसानी से समझ आ जाएगा। ए से बी गए, बी से सी गए, तो अब यहां पे कहां से स्टार्ट करोगे, सी से डी गए, डी से ए गए, यानी कि आपको पूरा ऐसे कंप्लीट करना है और इस तरीके से आपको पता चलेगा कि कौन किसके कॉन्ग्रुएंट है। ये तब करना जब आपका डायगोनल कौन हो, डायगोनल एसी हो। अब डायगोनल अगर बीडी हो जाए तो क्या करें, उसको भी देख लेते हैं। तो मान लीजिए पहले हम डायग्राम बना लेते हैं। तो parallelogram अब हमारा कुछ ऐसा हो गया, parallelogram तो सेम है, बस डायगोनल बदल जाएगा। ये ए, ये बी, ये सी, ये डी। अब डायगोनल हो चुका है कौन सा, डायगोनल हो चुका है बीडी। अब डायगोनल जब बीडी हो गया तो दो अलग-अलग ट्रायंगल्स बने। अब कैसे नाम रखोगे, वापस से वही आपको पूरा कंप्लीट करना है। तो शुरू कहां से करें, मान लो हम शुरू करते हैं बी से। शुरू कहां से करते हैं, बी से। तो बी से ए चलते हैं, ए से डी चलते हैं। तो क्या नाम रख देंगे हम पहले ट्रायंगल का, बी ए डी, बैड। ये पहला ट्रायंगल हो गया आपके पास बी ए डी। अब दूसरा ट्रायंगल कैसे रखोगे, तो देखो बी से ए पहुंचे, ए से डी पहुंचे, अब कहां से कहां जाओ, डी से सी जाओ और सी से कहां जाओ, बी जाओ। तो ये डी सी भी हो गया। और आपस में ये दोनों कैसे होंगे, आपस में ये दोनों कॉन्ग्रुएंट होंगे। तो इस तरीके से आपको नाम रखना है।
चालू कहीं से भी कर सकते हो, पहले ट्रायंगल को बनाओ और दूसरे ट्रायंगल के केस में आप उसी ऑर्डर को फॉलो करते जाओ। जब आप ऐसा कर लोगे तो आपको वो दोनों ट्रायंगल मिल जाएंगे जो आपस में क्या होंगे, जो आपस में कॉन्ग्रुएंट होंगे। तो ये सिंपल सा प्रोसीजर था जो कि आपको फॉलो करना है पता लगाने के लिए कि कौन किसके कॉन्ग्रुएंट है। ये तो theorem 8.1 हो गया, उसका स्टेटमेंट हो गया। अब हमें इस स्टेटमेंट को करना है प्रूफ, क्योंकि आपके एग्जाम में प्रूफ्स आते हैं कि प्रूफ theorem 8.1, proof theorem 8.2, ऐसा डायरेक्ट क्वेश्चन आपको मिलता है एग्जाम में, तो उन क्वेश्चन को हम प्रूफ देख लेते हैं हम। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, देखो जैसे कि आपने अभी पढ़ रहे होंगे तो आपके पास एक कॉपी होगी, पहले आप उस कॉपी में वीडियो को पॉज कर देना, उसमें लिखना theorem 8.1, ऐसा लिख दिया, लिख दिया। उसके बाद उसका स्टेटमेंट लिखना है, जैसे सिखा रहा हूं वैसे करोगे ना तो मार्क्स तो बिल्कुल कटने से रहे, बिल्कुल भी नहीं कटेंगे, एक भी मार्क्स नहीं कटेगा। तो आप लिख दोगे theorem 8.1 और फिर उसका स्टेटमेंट ऐसा पूरा लिख दोगे, पूरा स्टेटमेंट लिखना है और फिर हम स्टार्ट करेंगे प्रूफ। बिना स्टेटमेंट लिखे, बिना theorem 8.1 लिखे प्रूफ मत लिखना, वरना मार्क्स कट जाते हैं। अब हम प्रूफ स्टार्ट कर रहे हैं, तो देखिए प्रूफ, तो प्रूफ के समय आपको कुछ स्टेप्स फॉलो करने रहते हैं। अगर आपने मेरी वीडियो नंबर 3 देखी होगी तो मैंने वो स्टेप्स बताए थे जब मैं एंगल सम प्रॉपर्टी को प्रूव कर रहा था। आज हम उन्हीं स्टेप्स को लेते हुए इस theorem 8.1 को भी हम प्रूफ करेंगे। तो क्या-क्या स्टेप्स लिखने पड़ते हैं, तो सबसे पहला स्टेप होता है कि आप साइड में जाके डायग्राम बनाओ, और ये जो डायग्राम बनाना है आपको हमेशा आपके पेज के राइट हैंड साइड में बनाना है, इस बात को ध्यान रखिएगा। डायग्राम कभी लेफ्ट में, कभी बीच में, कभी नीचे ऊपर इधर मत बनाइएगा, हमेशा किस तरफ बनाना, अपने पेज के राइट हैंड साइड में बनाना है डायग्राम हमेशा। तो पहले हम क्या बनाएंगे, डायग्राम बना लेते हैं। तो ये रहा हमारे पास हमारा डायग्राम और parallelogram का डायग्राम हम बना देंगे। तो ये हमने parallelogram का डायग्राम बना दिया, नाम रख दिया हमने ए बी सी डी। बहुत बढ़िया। अब ये A B C D parallelogram है, इसमें एक डायगोनल भी होना है। डायगोनल आप कोई सा भी ले सकते हो, या तो आप पहले ए सी डायगोनल ले सकते हो या पहले बी डी डायगोनल ले सकते हो, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है कि डायगोनल कौन सा लेना है। तो मान लो अभी हमने ये ए सी वाला डायगोनल ले लिया, थोड़ा सा गलत बन गया, कोई बात नहीं, सुधार देते हैं। मान लीजिए हमने अभी कौन सा डायगोनल ले लिया, ए सी वाला डायगोनल ले लिया। बढ़िया। अब हम करना चालू करते हैं प्रूफ। पर प्रूफ करने से पहले आपको लिखना पड़ता है गिवन। क्या लिखना पड़ता है आपको? आपको लिखना पड़ता है गिवन। गिवन का मतलब कौन सी चीज हमें ऑलरेडी दी गई है। तो क्या दिया गया है हमें? हमें दिया गया है एक parallelogram ABCD और उसका एक डायगोनल AC। तो बस उसको लिख देते हैं, हमें गिवन है parallelogram ABCD। तो पूरा लिखिएगा parallelogram. क्या नाम है parallelogram का?
ए बी सी डी। साथ में इसका एक डायगोनल भी दिया गया है तो ये भी लिख देते हैं। हमें डायगोनल, क्या नाम है डायगोनल का, तो डायगोनल देखो हमने कौन सा ले लिया, डायगोनल हमने ले लिया है ए सी, ये भी लिख लिया। हमें प्रूफ क्या करना है, तो मैंने आपको बताया था ना कौन से दो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट होते हैं, तो उसी को हमें प्रूफ करना है। कौन से दो ट्रायंगल ले रहे हो, पहला एबीसी ले लो। देखो पहला हमने कौन सा ले लिया, पहला हमने ले लिया एबीसी, तो ये लिख दिया हमने ट्रायंगल एबीसी कॉन्ग्रुएंट। किसके कॉन्ग्रुएंट होगा, तो आपको याद होगा मैंने ऑर्डर कंप्लीट करना सिखाया था कि ए से बी पहुंचे, बी से सी पहुंचे, तो अब सी से डी जाओ, डी से ए जाओ, तो क्या नाम रख दोगे आप, ट्रायंगल सी डी ए। ऐसा लिख देना है हमको कि triangle ABC congruent to triangle C D A. अब लिख देते हैं हम प्रूफ, ये आएगा। अब अब आपका क्वेश्चन चालू हो गया जहां पे आपको दिमाग लगाना है। कई बार बच्चे पूछते हैं कि सर ये बार-बार करना जरूरी है क्या, अगर हम ये नहीं करते हैं तो क्या हमें एग्जाम में कम मार्क्स मिलेंगे? बिल्कुल बच्चों, ये करना बहुत जरूरी है। अगर आप इन स्टेप्स को मिस करते हो तो कहीं ना कहीं आपके मार्क्स डेफिनेटली डिडक्ट होंगे। और एक और इंपॉर्टेंट बात है, मान लो आपको प्रूफ नहीं आता है, मान लो गलती से हम भूल जाते हैं एग्जाम में, हमको प्रूफ नहीं आता है, फिर क्या करें? फिर भी अगर आप गिवन लिखते हो, टू प्रूव लिखते हो और ये डायग्राम बनाते हो ना, आपको एक मार्क्स डेफिनेटली मिलता है कि भाई बच्चे को एटलीस्ट प्रोसेस तो मालूम है कि क्वेश्चन सॉल्व कैसे करना है। तो इस बात का ध्यान रखना, भले ही प्रूफ वाले क्वेश्चन आते हैं पर आपको सॉल्व करना नहीं आता, तो आप तो ये चीजें लिख दो कि गिवन क्या था, टू प्रूफ क्या करना है और डायग्राम क्या है। इतना कर दोगे तो भी आपको क्या मिलेगा, एक मार्क्स मिलेगा ही मिलेगा। अब जितना प्रूफ आता है, जितने स्टेप्स आते हैं उतने लिख देना, और अगर पूरा ही आता है फिर तो कोई टेंशन की बात ही नहीं। जैसे कि इसको हम प्रूफ कर लेते हैं। चलो अब ये सारा काम कर लिया हमने, कैसे प्रूफ करेंगे? तो प्रूफ करने से पहले मैं छोटा सा काम करने वाला हूं, और कौन सा छोटा सा काम करने वाला हूं, तो मैं एंगल्स का नाम देने वाला हूं। कौन सा एंगल्स का? तो देखिए ये जो ऊपर वाला एंगल है ना, आप इसको वन बोल दो। क्या बोल दो? एंगल वन। ये जो नीचे वाला एंगल है आप इसको टू बोल दो, एंगल टू। इधर जो ऊपर वाला एंगल है आप इसको एंगल थ्री बोल दीजिए, और ये जो एंगल है आप इसको एंगल फोर बोल दीजिए। ऐसा मैंने नाम दे दिया है वन टू थ्री फोर। क्यों? अभी आपको समझ आएगा क्यों। तो देखो हमारे पास दो ट्रायंगल थे, कौन से दो ट्रायंगल? एबीसी और सीडीए। तो हम लिखते हैं इन ट्रायंगल, या फिर इसको बाद में लिख लेंगे। ध्यान से देखो, आपको लाइंस एंड एंगल्स चैप्टर अगर याद होगा तो लाइंस एंड एंगल्स चैप्टर में हमने काफी चीजें पढ़ी थी कि कौन सा लाइन किसके पैरेलल होता है, कब होता है, वो सारी बातें। ये एबीसीडी क्या है? एक parallelogram है कि नहीं है? बिल्कुल है parallelogram. अगर कोई फिगर parallelogram होता है तो उसके ऑपोजिट साइड क्या होते हैं? पैरेलल होते हैं कि नहीं होते हैं? बिल्कुल होते हैं। तो क्या यहां पे ए बी जो है वो सी डी के पैरेलल है कि नहीं है, खुद सोचो। बिल्कुल है, ए बी सी डी के पैरेलल है, parallelogram है, ऑपोजिट साइड्स पैरेलल होने ही चाहिए, तो ए बी सी डी के पैरेलल है। तो ये आपने पहला बना दिया, ये आपने दूसरा बना दिया। मैं अलग से डायग्राम बना रहा हूं। ये है आपके पास ए बी, ये है आपके पास सी डी, बहुत बढ़िया, ठीक है। अब इसमें ए सी क्या है आपके पास, ए सी है आपके पास डायगोनल, बिल्कुल डायगोनल है। अभी देखना डायगोनल जो एसी है ये इसके पैरेलल है, एबीसीडी के क्या है, पैरेलल है, एसी क्या है, डायगोनल है। पर अभी क्या आपको कुछ ऐसा नहीं दिख रहा कि ये जो है एंगल 3 है, ये जो है आपके पास एंगल 2 है, तो AB is parallel to CD, AC transversal बन गया कि नहीं बन गया? अगर आपको लाइंस एंड एंगल्स याद होगा तो दो लाइन जब पैरेलल होती है और एक लाइन ऐसे कट करती जाती है तो क्या वो लाइन ट्रांसवर्सल होती है कि नहीं होती है? बिल्कुल होती है। तो ये एबीसीडी के पैरेलल था, एसी ट्रांसवर्सल बन गया, तो हम यहां पे लिख देते हैं कि एसी क्या बन गया, एसी बन गया है हमारे पास ट्रांसवर्सल। ऐसे आप पूरा लिख देना, एसी बन चुका है ट्रांसवर्सल। अब खुद सोचो एंगल 2 और एंगल 3 क्या ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल होंगे कि नहीं होंगे? बिल्कुल ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल होंगे। तो क्या हम लिख सकते हैं angle 2 is equal to angle 3, और रीजन क्या लिख देंगे, एंगल 2 एंगल 3 के बराबर है, तो रीजन हम लिखेंगे कि ये है आपस में ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल। ऐसे रीजन लिख के लिखोगे तो हमेशा मार्क्स भी मिलेंगे और मैथ्स जो है वो तो समझ आएगी ही आएगी। हम क्या लिख देंगे, एंगल 2 बराबर एंगल 3। रीजन क्या है, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल। अभी खत्म नहीं हुआ, अभी बचा है। अभी देखो एक तरफ हमने एबी और सीडी को पैरेलल कर लिया, दूसरे जो साइड्स हैं एडी और बीसी वो भी आपस में पैरेलल है कि नहीं है? बिल्कुल है। तो हम लिखेंगे भाई, वापस से पूरा डायग्राम बना लेते हैं जिससे कोई कंफ्यूजन ना बचे। हमारा डायग्राम क्या था parallelogram का, हमारा डायग्राम था parallelogram का कुछ ऐसा, ए बी सी और डी, ये है हमारा डायगोनल। अब इसमें हमने क्या बोल दिया, इसमें हमने बोल दिया कि एडी जो है बीसी के पैरेलल है, तो हम यहां पे लिख देते हैं एडी जो है बीसी के पैरेलल है। मालूम है ना एडी बीसी के पैरेलल क्यों है, क्योंकि एबीसीडी एक parallelogram है, ऑपोजिट साइड्स क्या होते हैं, पैरेलल होते हैं। तो यहां पे आपके पास क्या आ गया, ऊपर से, ऊपर से एडी आ गया, यहां से आपने क्या बना लिया, बीसी बना लिया, और ये आपका रहा एक तरीके से क्या, अरे वापस से बना लेते हैं, ये रहा आपके पास ट्रांसवर्सल। अब थोड़ा एंगल याद करें, हमने एंगल्स भी बनाए थे, तो देखो 1 2 3 4, तो बना लेते हैं उनको हम। यहां पे हमने बनाया था 1, यहां पे बनाया था हमने 2, यहां पे ऊपर बनाया था 3 और नीचे क्या बनाया था 4। अब ध्यान से देखो ये आपके पास क्या है, ये है एडी, ये क्या है, ये है बीसी। अब एडी क्या बीसी के पैरेलल है? बिल्कुल है। यहां पे कौन सा एंगल है, एंगल 1 है। यहां पे कौन सा एंगल है, एंगल 4 है। तो वापस से सोचो, क्या एंगल 1 एंगल 4 के इक्वल होगा? बिल्कुल होगा। क्यों होगा ऐसा? क्योंकि एडी बीसी के पैरेलल है, एसी ट्रांसवर्सल है, तो ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल तो इक्वल होते ही होते हैं। तो हम यहां पे लिख देंगे AD parallel to BC, और एसी जो है क्या है, एसी इज ट्रांसवर्सल, ऐसा लिख दो, एसी इज ट्रांसवर्सल। इसका मतलब एंगल 1 जो है एंगल 4 के इक्वल होगा ही होगा। और रीजन क्या लिखोगे, तो रीजन लिखोगे आप ऑल्टरनेट, और नाम क्या रख दोगे, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स, ऐसा पूरा लिखना आप, ठीक है। तो हमने दो एंगल्स प्रूव कर दिए कि 2 जो है 3 के बराबर है, 1 जो है 4 के बराबर है। अब ध्यान देना क्योंकि अब बहुत इंपॉर्टेंट आने वाला है, अब हम इसको प्रूफ करने वाले हैं। कैसे प्रूफ करेंगे, तो हम दो ट्रायंगल लेंगे। कौन से दो ट्रायंगल जो हमें प्रूफ करने थे, कौन से ट्रायंगल लिए थे हमने, इन ट्रायंगल ए बी सी, और दूसरा कौन सा ट्रायंगल लिया था, दूसरा ट्रायंगल लिया था हमने सी डी ए। ये दोनों ट्रायंगल्स हमने ले लिए। अब इन दोनों ट्रायंगल्स में क्या, देखो सबसे पहली बात तो इन दोनों ट्रायंगल्स को जब आपने लिया, मैं वापस से यहां पे बना देता हूं जिससे थोड़ा सा चीजें और क्लियर हो जाए। तो देखो ये है आपके पास, ऊपर वाला ले लिया तो सी डी ए बन गया, और नीचे वाला मैं यहां पे बना देता हूं, नीचे वाला ये लो, ये मैंने नीचे वाला बना दिया, नाम रख दिया ए बी सी। बहुत बढ़िया, ये दोनों ट्रायंगल्स को मैंने वापस से रीड्रॉ कर दिया है। ये है आपके पास एंगल 1, ये है आपके पास एंगल 3, यहां पे क्या है, यहां पे है एंगल 2, और यहां पे क्या है, यहां पे है एंगल 4। बहुत बढ़िया। अब देखना, आपने दो ट्रायंगल ले लिए थे सी डी ए और ए बी सी। क्या इन दोनों ट्रायंगल में सबसे पहले हमने क्या प्रूफ किया था, ये देखो हमने क्या प्रूफ कर दिया था कि एंगल 2 जो है एंगल 3 के इक्वल है। तो हम यहां पे लिख देते हैं कि एंगल 2 जो है एंगल 3 के इक्वल है। कौन से एंगल, ये एंगल और ये एंगल आपस में इक्वल है। अच्छा, एंगल 2 एंगल 3 के इक्वल क्यों है, क्या रीजन है, तो वो ऑल्टरनेट इंटीरियर वाला, तो आप लिख सकते हो। अब वापस से मत लिखो ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल, आप लिख दो प्रूव्ड अबव, यानी कि हमने ऊपर इसको प्रूव कर लिया है, वापस से हम नहीं करेंगे, हम लिख दे, लिख चुके हैं ना, प्रूव कर चुके हैं ना, क्यों है वो भी लिख चुके हैं, तो हम लिख देंगे प्रूव्ड अबव। ये पहली चीज हो गई। अच्छा, क्या इन दोनों ट्रायंगल में कोई साइड कॉमन है क्या, तो आप बोलोगे बिल्कुल, यहां पे एसी है, वहां पे सीए है, तो ये जो दो साइड्स हैं एसी और सीए आपस में कॉमन है कि नहीं है, बिल्कुल है। तो आप लिख दोगे AC is equal to CA, और रीजन क्या लिख दोगे, रीजन क्यों कॉम, आ, क्यों सेम है, तो भाई ये जो है आपके कॉमन साइड हैं, तो ऐसा ब्रैकेट के अंदर हमने लिख दिया कि ये दोनों क्या है, कॉमन साइड है। लास्ट में देखो एंगल हो गया, साइड हो गया, एक और एंगल है 1 और 4, 1 और 4 भी इक्वल है, तो हम ये भी लिख देंगे angle 1 is equal to angle 4, और रीजन क्या लिखेंगे भाई, हमने ऊपर प्रूफ कर चुका है, तो हम लिख देंगे प्रूव्ड अबव। तो इस तरीके से हमने कॉन्ग्रुएंसी के क्राइटेरिया बना ली। कौन सी क्राइटेरिया बना ली, तो देखो ये है आपके पास क्या, एंगल, ये क्या है आपके पास साइड, और ये क्या है आपके पास एंगल। तो कौन सा क्राइटेरिया बना यहां पे कॉन्ग्रुएंसी का, एंगल साइड एंगल। तो हम क्या लिख देंगे कि by angle side angle triangle ABC is congruent to triangle CDA। तो इसको हम अगले पेज पे लिख देते हैं। क्या लिखेंगे हम? हम लिखेंगे by angle side angle triangle ABC congruent to triangle CDA। तो जो चीज हमें प्रूव करनी थी वो चीज हमने यहां पे प्रूव कर दी। और कौन सा मेथड लगाया है हमने, तो हमने एंगल साइड एंगल का कॉन्ग्रुएंसी मेथड लगाया है। एक बार मैं क्या करता हूं, इन सारे स्टेप्स को वापस से आपको रिपीट करके दिखा देता हूं, जिससे कोई कंफ्यूजन ना बचे, है ना। वरना आप बोलोगे कि सर एक बार में तो हमें समझ आया नहीं और दूसरी बार आप बताते नहीं हो। तो देख लो आपके पास क्या स्टेटमेंट था। आपके पास स्टेटमेंट था कि a diagonal of a parallelogram divides it into two congruent triangle, ये स्टेटमेंट था। तो फिर मैंने बोला कि देखो ये parallelogram है, इसका डायगोनल एसी है। मैंने बोला चलो अब इसको प्रूफ कर लेते हैं। तो प्रूफ करते समय मैंने बताया था आपको कि पहले आपको डायग्राम बनाना है, फिर गिवन लिखना है, फिर टू प्रूव लिखना है। ये सब तो हमने कर लिया। उसके बाद हमने प्रूफ स्टार्ट किया। तो प्रूफ स्टार्ट करने में हमने क्या बोला, हमने बोला कि ए बी जो है सी डी के पैरेलल है और एसी जो है ट्रांसवर्सल है, और उसका डायग्राम मैंने ये बना दिया। फिर मैंने बोला इसका मतलब एंगल 2 जो है एंगल 3 के इक्वल तो होगा ही होगा। रीजन क्या? रीजन होगा ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल। सिमिलरली जब ये चीज प्रूव हो गई तो मैंने बोला फिर ठीक है यहां पे आ जाओ, एडी जो है बीसी के पैरेलल है और अब एसी ट्रांसवर्सल है तो एंगल 1 जो है एंगल 4 के इक्वल होगा ही होगा, वही बात ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल। फिर मैंने बोला आप इन दोनों ट्रायंगल को ले लो, कौन से दोनों ट्रायंगल, एबीसी और सीडीए को। तो जब आपने एबीसीडी, एबीसी और सीडीए को ले लिया तो आप बोलोगे कि एंगल 2 जो है एंगल 3 के बराबर है, हमने ऊपर प्रूफ किया था, हमारा कॉमन साइड है, और एंगल 1 जो है एंगल 4 के बराबर है, ये भी हमने ऊपर प्रूफ किया था। तो इस तरीके से बाय एंगल साइड एंगल हम कह सकते हैं कि हमारे दोनों ट्रायंगल्स कैसे होंगे, हमारे दोनों ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट होंगे। तो ये था आपका प्रूफ जब आप theorem 8.1 को प्रूफ करोगे। अब सुनना मेरी बात, आपको ये प्रूफ सिर्फ देखना नहीं है वीडियोस को समझ के कि अरे वीडियो देख ली हमने, हम एग्जाम में लिख देंगे, ऐसा नहीं। अब आप क्या करना, आप पूरी वीडियो को पॉज करना, जहां जहां पे आपको अलग अलग पेजेस है ना, पहले स्टेटमेंट मैंने आपको पहले लिखने को बोल दिया था, तो जब आपने स्टेटमेंट लिख लिया है अब वीडियो को पॉज करो, आप पूरा गिवन लिखो, आप पूरा डायग्राम बनाओ। जितने भी डायग्राम्स मैंने आपके सामने बनाए हैं आपको सारे डायग्राम बनाने हैं और पूरा प्रूफ एग्जैक्टली ऐसे लिखना है। तो ये पेज लिख लो पहले, पॉज कर लो वीडियो, इसको लिख लो, लिख लिया, बहुत बढ़िया। अब इसको करने के बाद इस नए पेज पे आ जाओ, वापस से पूरा डायग्राम बनाओ, जितने भी डायग्राम्स आपको दिख रहे हैं, और साथ में पूरा प्रूफ लिखो। लिख लिया, बहुत बढ़िया, पॉज करके लिखना। अब इस पे आ जाओ, अब इस पेज में जो चीज लिखी है उसको लिख लो वीडियो पॉज करके। और इस तरीके से जो आपका प्रूफ है वो खत्म हो चुका है। एंड I hope आपको theorem 8.1 का जो प्रूफ है ये समझ आया, क्योंकि समझ आना बहुत जरूरी है। खत्म तो पूरा सिलेबस हो जाता है लेकिन समझ कुछ नहीं आता है, ये बड़ी समस्या है। तो theorem 8.1 का स्टेटमेंट भी लिख लिया हमने और प्रूफ भी लिख लिया।
अब आ सकते हैं हम theorem 8.2 पे। क्या है theorem 8.2? तो theorem 8.2 का पहले स्टेटमेंट देख लेते हैं, फिर डायग्राम और फिर प्रूफ। theorem 8.2 कुछ ऐसा कहता है कि in a parallelogram opposite sides are equal. बड़ा ही इंपॉर्टेंट थ्योरम है, बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें बोली है इसने, तो इसको जरा समझ लेते हैं। theorem 8.2 का स्टेटमेंट बस इतनी सी बात बोल रहा है कि अगर आपके पास एक parallelogram है, क्या है आपके पास? एक parallelogram है, तो इस parallelogram में ऑपोजिट साइड्स कैसी होंगी? इक्वल होंगी। क्या होंगी? इक्वल होंगी। तो यहां पे जरा समझ लो, मान लो हम एक parallelogram बना लेते हैं, ये नाम रख देते हैं इसका A B C D. Parallelogram जैसे दिख रहा है। parallelogram कैसे होगा? ए बी जो होगा वो सी डी के पैरेलल होगा और ए डी जो होगा किसके पैरेलल होगा? बी सी के पैरेलल होगा। मालूम है ना, मैंने parallelogram की कंडीशंस आपको बताई थी। तो ये हमारे पास parallelogram है कि A B parallel to C D, B C parallel to A D. तो थ्योरम क्या कहती है हमें कि ऑपोजिट साइड्स इक्वल होंगे, यानी कि ए बी जो होगा वो सी डी के इक्वल होगा। तो पहला लिख लेते हैं हम, क्या बोल रहा है ये? ये बोल रहा है कि ए बी इक्वल होगा सी डी के, और दूसरा स्टेटमेंट इसने क्या बोला कि ये जो ए डी है वो किसके इक्वल होगा? वो इक्वल होगा बीसी के। तो ये दोनों स्टेटमेंट्स हमको प्रूव करने हैं, ऑपोजिट साइड्स आर इक्वल। तो अब जब parallelogram वर्ड कोई बोलेगा ना, तो आपके दिमाग में दो बातें आनी चाहिए। कौन सी दो बातें आनी चाहिए? ऑपोजिट साइड्स आर पैरेलल, और दूसरी बात क्या आनी चाहिए? ऑपोजिट साइड्स आर इक्वल। हमेशा इस बात को ध्यान रखना कि एक parallelogram में ऑपोजिट साइड्स पैरेलल भी होती हैं और ऑपोजिट साइड्स इक्वल भी होती हैं। अगर ऐसा नहीं होता है तो वो parallelogram कभी भी नहीं कहलाएगा। चलो, अब ये हमने समझ लिया कि स्टेटमेंट क्या कहना चाहता है, theorem 8.2 कहना क्या चाहता है। अब हमें यह समझना है कि इसका प्रूफ क्या है। अब इस बात को प्रूफ कैसे करोगे? तो इस, इसके प्रूफ को करने के लिए हमें बहुत अलग से काम नहीं करना है, हमें theorem 8.1 को यूज करना है। जी हां, अभी हमने theorem 8.1 का प्रूफ किया था ना, तो हम उस theorem 8.1 को यूज करके प्रूफ करेंगे किसका? theorem 8.2 का। पर उससे पहले वही बातें, हम डायग्राम बनाएंगे, गिवन लिखेंगे, टू प्रूफ लिखेंगे और फिर हमारा प्रूफ स्टार्ट करेंगे। चलो तो पहले डायग्राम बना लेते हैं। ये हमने डायग्राम बना लिया, क्या नाम रख दिया? ए बी सी डी, है ना। ये हमने डायग्राम बना लिया और ये क्या है? ये आपका बेसिकली parallelogram है। तो parallelogram है तो ऐसे दिखा दो, ये इसके पैरेलल है और ये आपके इसके पैरेलल है। बहुत बढ़िया। अब सबसे पहले लिखते हैं हम गिवन। क्या गिवन है हमें? तो इस बार तो हमें कुछ भी गिवन नहीं है, बस एक ही चीज गिवन है कि एक parallelogram ABCD है। तो लिख लो गिवन अ parallelogram. और कौन सा parallelogram है आपके पास? तो आपके पास जो parallelogram है वो है ए B C D, ऐसा हमने लिख लिया। अब हमको प्रूफ क्या करना है, तो हमें दो बातें प्रूफ करनी है। कौन सी दो बातें प्रूफ करनी है? सबसे पहली बात हमें यह प्रूफ करनी है ऑपोजिट साइड यानी ए बी जो होगा वो आपके सी डी के इक्वल होगा, और दूसरी बात हमें यह प्रूफ करनी है कि ए डी जो होगा वो बी सी के इक्वल होगा। ये दोनों स्टेटमेंट प्रूफ करने हैं। अब इन दोनों को करने के बाद होता क्या है, हम जनरली प्रूफ स्टार्ट कर देते हैं, पर यहां पे हम एक छोटा सा कंस्ट्रक्शन करेंगे। क्या करेंगे? कंस्ट्रक्शन करेंगे। अब ये क्या कंस्ट्रक्शन करेंगे इसको भी देख लो। हम कंस्ट्रक्शन कुछ ऐसा करने वाले हैं कि हम एक डायगोनल बनाते हैं। क्या बनाते हैं? एक डायगोनल बनाते हैं। और कौन सा डायगोनल बनाते हैं? एसी डायगोनल। तो हम यहां पे लिख देते हैं ड्रॉ अ डायगोनल। कौन सा डायगोनल बनाओगे आप? कोई सा भी बना सकते हो जो आपका मन करे। आप चाहो तो बीडी बना सकते हो, अभी के लिए मैं एसी बना लेता हूं। ड्रॉ अ डायगोनल एसी, चलो बना लिया, ये हमने ड्रॉ भी कर दिया, बना लिया, बहुत बढ़िया। अब स्टार्ट कर सकते हैं हम हमारे प्रूफ को। अच्छा, अब theorem 8.1 कुछ कहता था क्या? हाँ, theorem 8.1 कुछ तो कहता था। क्या कहता था? कि एक डायगोनल जो है आपके parallelogram को दो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स में डिवाइड करता है, ऐसा ही कहता था। तो हम लिखेंगे यहां पे फ्रॉम theorem 8.1 या बाय theorem 8.1, आप कुछ भी लिख सकते हो। From theorem 8.1 we know that, पूरा ऐसा लिखना, we know that diagonal of a parallelogram, diagonal of a parallelogram, parallelogram, हाँ सही स्पेलिंग है, diagonal of a parallelogram divides the parallelogram. क्या करता है भाई? डिवाइड करता है parallelogram को, किसमें? दो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स में। तो ऐसा लिख दो पूरा, क्या लिखा देखो, from theorem 8.1 we know that diagonal of a parallelogram divides the parallelogram into two congruent triangles, two congruent triangles. ये पूरा स्टेटमेंट ऐसा आपको लिखना पड़ेगा। अब मुझे ये बताओ कि ये स्टेटमेंट तो हमने लिख दिया कि diagonal of a parallelogram divides the parallelogram into two congruent triangle, क्या इस स्टेटमेंट का मतलब हम लिख सकते हैं? तो बिल्कुल लिख सकते हैं। चलो क्या लिखेंगे ये देखो, तो क्या था हमारे पास parallelogram, ये था parallelogram. डायग्राम वापस से बना देता हूं मैं, ए बी सी डी, और ये डायगोनल था ए सी आपके पास। तो क्या कहता था theorem 8.1 कि ये दोनों ट्रायंगल आपस में कॉन्ग्रुएंट होंगे। कौन से दोनों ट्रायंगल? तो लिखने की जरूरत है, बिल्कुल है। पहला ट्रायंगल एबीसी, ऑर्डर सिखाया था मैंने, ए से बी जाओ, बी से सी जाओ, और फिर सी से डी आओ, डी से ए आओ। तो triangle ABC congruent to triangle कौन? सी डी ए। हाँ सर ये बात तो है, theorem 8.1 ये कहता तो था। क्या सीपीसीटी नाम का कुछ आपने पढ़ा है आज तक? सीपीसीटी क्या बोल रहा हूं मैं? बाय सीपीसीटी पढ़ा तो है सर हमने, पर फुल फॉर्म भूल गए आज। तो देख लो, सीपीसीटी का मतलब होता है Corresponding parts of congruent triangle, corresponding parts of congruent triangle याद होगा आपको, क्योंकि बहुत ज्यादा डिस्कशन इस पे किया जाता है। कब? तब किया जाता है जब आप चैप्टर पढ़ते हो कॉन्ग्रुएंसी ऑफ ट्रायंगल। तो ये है CPCT, corresponding parts of congruent triangle. इसी का हम इस्तेमाल यहां पे करेंगे। कैसे करेंगे तो देखो, triangle ABC congruent to triangle CDA, तो बाय सीपीसीटी हम कह सकते हैं कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स इक्वल होंगे। कौन कौन से कॉरेस्पॉन्डिंग साइड? देखो एक साइड एबी ले लिया हमने तो लिख दिया हमने एबी। अब इधर एबी लिया तो इधर क्या ले लेंगे, सीडी, तो AB is equal to CD बिल्कुल हम लिख सकते हैं। ये पहली चीज, क्या ये पहली चीज प्रूव हो चुकी है, AB is equal to CD बिल्कुल हो चुकी है। दूसरा साइड कैसे प्रूव करेंगे ये भी देख लो। तो दूसरा साइड ऐसा करो, देखो ये ले लो बीसी, तो इधर बीसी ले लिया तो इधर क्या ले लोगे, डीए, तो आप लिखोगे BC is equals to DA। अगर आप ध्यान से देखोगे तो यही चीज तो हमें प्रूफ करनी थी, हमने क्या प्रूफ कर दिया है, AB is equal to CD, देख सकते हो आप। और दूसरी चीज हमने क्या प्रूफ कर दी है, BC is equal to DA, BC आपका ये है और डीए आपका ये है, तो हमने इन दोनों को आपस में इक्वल प्रूफ कर दिया है, यानी कि हमारा थ्योरम 8.2 जो है वो बेसिकली प्रूफ हो चुका है। अब इसको थोड़ा सा और देख लेते हैं। तो यहां पे सारी चीजें हो चुकी हैं प्रूफ, आपके ऑपोजिट साइड्स क्या है, इक्वल है, तो आप लिख सकते हो हेंस प्रूव्ड। क्या लिख दोगे, हेंस प्रूव्ड। और फिर जो स्टेटमेंट है आप उसको भी लिख सकते हो, hence proved that in a parallelogram opposite sides are equal. तो लिख लेते हैं hence proved in a parallelogram, in a parallelogram, in a parallelogram opposite sides are equal, ऐसा आप लिख दोगे और आपका पूरा जो प्रूफ है ऑपोजिट साइड्स आर इक्वल। इस तरीके से आपका पूरा प्रूफ क्या हो चुका है, खत्म हो चुका है, कहीं पे भी कोई समस्या नहीं है। तो आपको एक बार सारे स्टेप्स में वापस से रिपीट कर देता हूं जिससे कहीं कोई कंफ्यूजन ना बचे। देख लो, तो हमने गिवन से स्टार्ट किया। गिवन था हमारे पास एक parallelogram एबीसीडी, हमें प्रूफ करना था कि एबी जो है सीडी के इक्वल है, एडी जो है बीसी के इक्वल है। तो बेसिकली हमने एक कंस्ट्रक्शन किया, हमने एक डायगोनल बनाया एसी, उसके बाद हमने प्रूफ लिखना चालू किया। प्रूफ में हमने थ्योरम 8.1 का डायरेक्ट यूज किया कि हम जानते हैं diagonal of a parallelogram divides the parallelogram into two congruent triangles. इसका मतलब ये जो दो ट्रायंगल्स हैं एबीसी और सीडीए आपस में ये कॉन्ग्रुएंट होंगे। फिर हमने सीपीसीटी लगाई। सीपीसीटी में मैंने आपको ये बोला कि मान लो आप इधर एबी लेते हो किसके इक्वल होगा, सीडी के इक्वल होगा। ऊपर आप बीसी लेते हो तो किसके इक्वल होगा, डीसी के इक्वल होगा। इसका मतलब हमने हेंस प्रूफ कर दिया है, पूरा हमारा प्रूफ हो गया है कि एक parallelogram के अंदर ऑपोजिट साइड्स क्या होंगे, इक्वल होंगे। वापस से आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको थ्योरम 8.2 का वीडियो पॉज करके स्टेटमेंट लिखना है। ये डायग्राम बना के आप समझा भी सकते हो कि स्टेटमेंट का मतलब क्या है। अगर आप ये कर लो, स्टेटमेंट लिख लो, उसके बाद आप इस पेज पे आ जाइएगा। अब पूरा प्रूफ जो कि मैंने आपके सामने लिखा है डायग्राम के साथ आप करेंगे। ये पेज हो जाने के बाद आप इस पेज का पूरा प्रूफ सब कुछ डायग्राम के साथ करोगे, और अगर आप ऐसा एग्जाम में कर लेते हो फिर तो आपको पूरे नंबर मिलेंगे ही मिलेंगे। चलो, तो हमारा थ्योरम 8.2 हो चुका है प्रूव। अब आते हैं हम कौन से थ्योरम पे, अब आते हैं हम theorem 8.3 पे। तो theorem 8.3 आप देख सकते हो, पहले स्टेटमेंट से स्टार्ट करते हैं। If each pair of opposite sides of a quadrilateral is equal, then it is a parallelogram. देखो ये जो थ्योरम 8.3 है ये आपका ऑपोजिट है। किसका ऑपोजिट है? थ्योरम 8.2 का। पहले मैं आपको समझा देता हूं। देखो थ्योरम 8.2 क्या कहता था? In a parallelogram opposite sides are equal, कि एक parallelogram में उल्टे वाले जो साइड्स होते हैं, ऑपोजिट जो साइड्स होते हैं वो इक्वल होते हैं। थ्योरम 8.3 क्या कह रहा है? थ्योरम 8.3 ये कह रहा है कि अगर एक क्वाड्रिलेटरल में ऑपोजिट साइड्स इक्वल हैं तो वो क्वाड्रिलेटरल क्या होगा? parallelogram होगा। यानी कि ये जो थ्योरम 8.3 है ये कन्वर्स है। किसका कन्वर्स है? तो आपके थ्योरम 8.2 का कन्वर्स है। कन्वर्स का मतलब होता है बेसिकली ऑपोजिट होना। तो थ्योरम 8.3 क्या है? कन्वर्स है आपके थ्योरम 8.2 का। अब देख लेते हैं कि ये क्या बोल रहा है। ये बड़ी सिंपल सी बात बोल रहा है। आपके सामने एक डायग्राम बना है। अभी मैंने कहीं पे भी ये नहीं बोला है कि ये parallelogram है। क्या कहीं पे भी डायग्राम में मैंने दिखाया है क्या कि एबीसीडी के पैरेलल है या एडीबीसी के पैरेलल है? नहीं दिखाया है, ठीक है। पर यहां पे मैंने क्या बोला है, आप जैसे कि मेरे साइड्स पे एक एक क्रॉस या दो दो क्रॉस से समझ सकते हो। मैंने ये बोला है कि जो मेरा एबी वाला साइड है वो सीडी वाले साइड के इक्वल है, और दूसरी बात मैंने ये बोली है कि मेरा जो एडी वाला साइड है वो बीसी वाले साइड के इक्वल है। ये दो बातें मैंने बोली है। तो अगर ऐसा होता है कि एक क्वाड्रिलेटरल में ऑपोजिट साइड्स इक्वल होते हैं, इसका मतलब आप कह सकते हो, क्या कह सकते हो कि एबीसीडी जो है वो एक क्या है, वो एक parallelogram है। ये स्टेटमेंट आपको मालूम होना चाहिए और स्टेटमेंट का मतलब क्या है वो भी आपको मालूम होना चाहिए। अब हमें इसको क्या करना है, अब हमें इसको प्रूव करना है। तो चलो आ जाएं इसके प्रूफ पे। तो प्रूफ करने से पहले वही बात, पहले हम डायग्राम बनाएंगे, टू गिवन लिखेंगे और फिर हम हमारे प्रूफ को स्टार्ट करेंगे। तो पहले डायग्राम बना लेते हैं। डायग्राम कैसा होगा? डायग्राम कुछ ऐसा होगा। ये आपके पास ए है, ये आपके पास बी है, ये सी है और ये डी है। अच्छा, इसमें कोई डायगोनल था क्या? चलो ले लेते हैं, डायगोनल ले लेते हैं एसी। वैसे इसको कंस्ट्रक्ट करना पड़ेगा, पहले से नहीं दिया था तो हम बाद में ही कंस्ट्रक्ट कर लेंगे, अभी तो हमने एबीसीडी ले लिया। अच्छा, इस एबीसीडी ये सिर्फ एक क्वाड्रिलेटरल है, याद रखना, हमें इसे parallelogram प्रूव करना है। अभी क्या है, सिर्फ एक क्वाड्रिलेटरल है। तो इस क्वाड्रिलेटरल के अंदर ऑपोजिट साइड्स इक्वल थे, तो यहां पे लिख देते हैं हम कि एबी जो है सीडी के इक्वल है और एडी जो है किसके इक्वल है, बीसी के इक्वल है। तो ये सारी चीजें हम यहाँ पे गिवन लिखते हैं। तो गिवन में क्या लिख देंगे, गिवन में हम लिखेंगे सबसे पहली चीज, सबसे पहली चीज क्या है कि आपका जो एबी है, कौन है आपका जो एबी है वो किसके इक्वल है, वो इक्वल है सीडी के। और दूसरी चीज हम ये लिखेंगे कि आपका जो एडी है वो इक्वल है बीसी के। ये चीज हमें क्या थी, ये चीज हमें गिवन थी। अब हमें प्रूव क्या करना है, तो हमें प्रूव करने जाना है किसको, तो हमें प्रूव करना है कि आपका ए बी सी डी जो है इज अ parallelogram. इस चीज को आपको करनी है क्या, इस चीज को आपको करनी है प्रूफ। चलो अब स्टार्ट देखो, तो कंस्ट्रक्शन की जरूरत है क्या, हाँ जरूरत है। तो हम लिखेंगे पहले कि हमने कंस्ट्रक्शन क्या किया है। तो क्या किया है हमने कंस्ट्रक्शन, तो हम कंस्ट्रक्ट करेंगे। आप किसी भी डायगोनल को कंस्ट्रक्ट कर सकते हो, या तो आप एसी को कर सकते हो या तो आप बीडी को कर सकते हो, वो आपके चॉइस पे है। तो अभी के लिए मैं कंस्ट्रक्ट कर देता हूं डायगोनल एसी। तो ऐसा लिख देते हैं कंस्ट्रक्ट डायगोनल, कौन सा, एसी वाला डायगोनल हमने कंस्ट्रक्ट कर दिया है। तो चलो कर भी देते हैं कंस्ट्रक्ट, ये कर दिया हमने कंस्ट्रक्ट, बहुत बढ़िया। अब हम इसका लिखते हैं प्रूफ। तो ध्यान से देखिएगा, प्रूफ बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है और यही डिटरमाइन करेगा कि ये क्वाड्रिलेटरल parallelogram होगा या नहीं होगा। आपको दो ट्रायंगल दिख रहे हैं क्या? मुझे तो दिख रहे हैं। पहला कौन सा ट्रायंगल आपको दिख रहा होगा? पहला ट्रायंगल मुझे दिख रहा है in triangle A B C, देखा ए बी सी, बिल्कुल देखा। और ऊपर भी एक ट्रायंगल है and triangle C D A, ये भी दूसरा ट्रायंगल दिख गया होगा। वही ऑर्डर जरूरी है, ए से बी गए, बी से सी गए, सी से डी गए, डी से ए आए, तो उस तरीके से मैंने दो ट्रायंगल्स बना लिए। अब इन दोनों ट्रायंगल्स में क्या, भाई इन दोनों ट्रायंगल में एक चीज मुझे गिवन थी, कौन सी चीज, कि ए बी जो है सी डी के इक्वल है। और देख सकते हो आप, ये रहा ए बी, ये रहा सी डी, तो मैं लिख सकता हूं ए बी जो है सी डी के इक्वल है। और ये चीज कहां पे बताई गई थी मुझे, तो गिवन में, तो मैं ब्रैकेट में क्या लिख दूंगा, गिवन, कि भाई ये चीज मुझे दी गई थी, मैंने कहीं से पता नहीं लगाई है। दूसरी बात देखो, दूसरी बात यहां पे गिवन है एडी जो है बीसी के बराबर है, तो ये देखो ये आ गया बीसी और ये आ गया डीए, तो डीए लिखो एडी लिखो, बात बराबर भी, बात बराबर ही है, कोई डिफरेंस तो है नहीं। तो यहां पे हम लिख देंगे कि बीसी जो है आपके डीए के बराबर है, और ये चीज भी क्या है, ये चीज भी तो आपके पास गिवन है, तो ब्रैकेट के अंदर आप क्या लिख दोगे, गिवन। आप सोचोगे सर वहां पे तो एडी दिया था, तो एडी को डीए लिख दिया तो कोई डिफरेंस तो होने नहीं वाला, क्योंकि भाई आप खुद सोचो एडी है या डीए है, साइड तो सेम रहेगा ना, इसीलिए कोई डिफरेंस नहीं होने वाला, आप एडी की जगह डीए लिख दीजिए। लेकिन हां, यहां पे आपको ऑर्डर को वो जो कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट्स वाली बात है उसके तरीके से आपको ऐसे लिखना है, है ना। आपने इसको उधर कॉन्ग्रुएंसी में भी हमने ये डिस्कस किया था कि भाई कॉन्ग्रुएंसी में ऑर्डर बहुत जरूरी है, आप ऑर्डर को कभी ब्रेक नहीं कर सकते हो। तो ये दो चीजें तो हमने लिख ली। अब इसके बाद खुद सोचो क्या इन दोनों ट्रायंगल में कोई साइड कॉमन है क्या? तो आप सोचोगे तो हाँ बिल्कुल, पहले वाले ट्रायंगल और दूसरे वाले ट्रायंगल में एसी वाला साइड जो है कॉमन है। अब एसी कैसे देखो, देखो ये एसी, ये आ गया एसी, तो इधर क्या लेना पड़ेगा सीए। ये तरीका आप समझ जाओगे ना लिखते कैसे हैं, आपकी आधी कॉन्ग्रुएंसी तो यहीं पे खत्म हो जाएगी। तो यहां पे हमने एसी लिख लिया, यहां पे हमने क्या लिख लिया सीए। तो एसी जो है वो सीए के बराबर है। ये भी गिवन है क्या? तो ये गिवन नहीं था, ये हमें पता चला। और क्यों पता चला? तो ये भाई ये दोनों थे कॉमन साइड, तो ऐसे ब्रैकेट के जाके अंदर लिख दो कॉमन साइड। तो कोई कॉन्ग्रुएंसी का क्राइटेरिया बन रहा है क्या? बिल्कुल, देखो ये आपका साइड आ गया, ये आपका साइड आ गया, ये भी क्या आ गया साइड। तो एस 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 यानी कि साइड साइड साइड, ऐसी कोई कॉन्ग्रुएंसी होती है? बिल्कुल होती है। तो हम लिख देंगे कि by side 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 congruency, ध्यान से देखिएगा, हम लिख देंगे कि by side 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 congruency, पूरा ऐसे लिखना है, ऐसा मत लिख देना सिर्फ कॉन्ग्रुएंसी, स्पेलिंग भूल जाता हूं मैं। By side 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 congruency triangle A B C congruent, किसके कॉन्ग्रुएंट होगा? तो ट्रायंगल सी डी ए के कॉन्ग्रुएंट होगा। अभी क्वेश्चन खत्म नहीं हुआ, सिर्फ कॉन्ग्रुएंसी प्रूव करने से parallelogram नहीं हो जाएगा, याद रखना, क्वेश्चन भूल मत जाना। हमको प्रूव करना था कि ये जो एबीसीडी है वो क्या है, वो एक parallelogram है। तो चलो हम वापस से डायग्राम को बना लेते हैं, क्योंकि डायग्राम के बिना क्वेश्चन अधूरा है। ये हमने बना लिया ए बी सी डी को, और ये क्या है, ए सी आपके पास डायगोनल है। और अभी हमने प्रूव कर दिया है कि ए बी सी जो है सी डी ए के कॉन्ग्रुएंट है। अब ध्यान से सुनना क्या करने वाला हूं मैं, मैं एंगल्स का नाम रख देता हूं। क्या करता हूं मैं, एंगल्स का नाम रख देता हूं। कैसे नाम रखूंगा? तो इसका नाम रख देता हूं वन, इसका नाम रख देता हूं टू, इसका नाम रख देता हूं मैं थ्री, और इसका नाम क्या रख देता हूं मैं, इसका नाम रख देता हूं मैं फोर। क्या फायदा हो गया? तो सुनिएगा भाई, हमने अभी प्रूव किया है कि एबीसी जो है सीडीए के कॉन्ग्रुएंट है, तो इन दोनों को मैं अलग से बना लूं क्या? बिल्कुल बना लेता हूं। ये मैंने बना लिया मेरा ए बी सी, है ना, और इधर मैं बना लेता हूं क्या, इधर मैं बना लेता हूं सी डी ए। लो भाई बना लिया मैंने, इधर बना लिया ए बी सी और ऊपर बना लिया मैंने सी डी ए। अब देखिएगा, अब ये दोनों ट्रायंगल आपस में कॉन्ग्रुएंट है, तो वापस से हम क्या यूज करने वाले हैं, हम सीपीसीटी यूज करने वाले हैं। क्या यूज करने वाले हैं? तो लिख देते हैं हम इधर बाय सीपीसीटी। याद है ना सीपीसीटी क्या होता है, corresponding parts of congruent triangles. तो हम सीपीसीटी से क्या लिख सकते हैं, तो देखिएगा हम सीपीसीटी से लिख सकते हैं, देखना भाई बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि एंगल बी ए सी, क्या लिख रहा हूं मैं, एंगल बी ए सी। देखो जरा मैंने बी ए सी कैसे लिया, पहले बी लिया, फिर ए लिया, फिर सी लिया, कैसे गया वो देखो, बी ए सी। तो उस तरफ क्या लूंगा मैं, उस तरफ लूंगा डी से स्टार्ट करूंगा डी सी ए, क्या लिख दूंगा, B A C is equal to D C A. वापस से देख लो, ये जो ऑर्डर का काम करता हूं मैं बहुत जरूरी है। इधर क्या लिया मैंने, बी ए सी, तो इधर क्या लूंगा, डी सी ए। ये ऑर्डर बहुत जरूरी है जो मैं बता रहा हूं। बी से स्टार्ट किया तो उधर भी डी से स्टार्ट करूंगा, बी से ए इस तरफ आया तो डी से सी भी इस तरफ आऊंगा, और फिर ए से सी उस तरफ गया तो सी से ए उस तरफ जाऊंगा। तो मैं क्या लिख सकता हूं, angle B A C is equal to D C A. अब जरा बी ए सी को ढूंढो तो आ, ये देखो, ये एंगल वन था, याद है, देखो ए एबीसी है तो वन, और ये क्या है, ये थ्री है, बिल्कुल बिल्कुल। आ, ये क्या है, ये है टू, बहुत बढ़िया, और ये ऊपर है आपके पास फोर, बहुत बढ़िया। अब ध्यान से देखो जरा, बीएसी को ढूंढो तो ये रहा बीएसी, मुझे दिख गया बीएसी, एंगल वन है। और डीसीए ढूंढो जरा तो डीसीए ये रहा एंगल फोर, तो angle one is equal to angle four लिख सकता हूं मैं। ये पहली चीज मैंने प्रूव कर ली कि angle one is equal to angle four. अभी बात खत्म नहीं हुई है, अभी मैं दूसरा काम करने वाला हूं। ये सीपीसीटी से मैंने पहली बात बोली, अब सीपीसीटी से मैं दूसरी बात बोलूंगा और वो और ध्यान से सुनना। मैं बोलने वाला हूं बीसीए, क्या बोला मैंने, एंगल बीसीए। देख लो मैंने कैसे चूज किया है, बी पहले फिर सी फिर ए। तो यहां पे क्या चूज करूंगा, is equal to D A C, क्या लिख देंगे, डी ए सी। तो ऐसा लिख दिया B C A is equal to D A C. अब जरा बीसीए को ढूंढो तो बीसीए को ढूंढ लिया थ्री, तो लिख दिया मैंने एंगल थ्री, और डीएसी को ढूंढो, डीएसी, तो डीएसी रहा टू, तो क्या आ गया, angle three is equal to angle two. अब हम कैसे यूज करेंगे इसका, तो वो अगले पेज पे देख लेते हैं। तो अभी अब हमारे पास क्या क्या है देख लो। पहला आया कि angle one is equal to angle four, और दूसरा क्या आ गया है, दूसरा आ गया है angle three is equal to angle two. बहुत जरूरी है। अब आप बोलोगे कि सर कितना लंबा करवा रहे हो प्रूफ, तो ये लंबा तो भाई थोड़ा सा होगा। तो वापस से डायग्राम बना लेते हैं और फिर प्रूफ स्टार्ट करते हैं। तो डायग्राम कुछ हमारे पास ऐसा था कि ये था हमारे पास parallelogram A B C D, इसमें हमने क्या बना लिया था, इसमें हमने डायगोनल बना लिया था ए सी, और एंगल्स क्या क्या थे देख लेते हैं एक बार, वन टू थ्री फोर। तो एंगल थे आपके पास, ये वन था, ये ऊपर टू था, ये नीचे थ्री था, और ये ऊपर क्या था, ये फोर था। और हमने कुछ प्रूफ किया है, क्या प्रूफ किया है, तो जो सबसे पहली चीज हमने प्रूफ की थी वो थी कि एंगल वन जो है वो एंगल फोर के इक्वल है। क्या प्रूफ किया था हमने, एंगल वन जो है एंगल फोर के इक्वल है। करा था प्रूफ, बिल्कुल करा था। अब इसका कैसे यूज करूंगा मैं वो यहां पे देख लो, ध्यान से देखना भाई। एक ये साइड है और एक ये साइड है, और ये बेसिकली मेरा ट्रांसवर्सल है। देखो ये है मेरे पास ए डी और ये क्या है मेरे पास बी सी। अब गलती हो गई, थोड़ी सी गलती हो गई, इसको पूरा मिटा लेते हैं। कहां गया भाई इरेजर, ये रहा इरेजर। ध्यान से देखो गलती क्या हो गई मैं बताता हूं। आ, पहला साइड है आपका ऊपर वाला, कौन सा ऊपर वाला साइड है, CD, और दूसरा साइड ले लो नीचे वाला जो कि है आपके पास AB। ले लिया, ये क्या है आपके पास, ये है आपके पास डायगोनल है, बिल्कुल है डायगोनल। ये नीचे वाला एंगल क्या है, एंगल 1 है, ऊपर वाला एंगल क्या है, 4 है। अब मुझे ये बताओ यहां पे एंगल 1 एंगल 4 के इक्वल है कि नहीं है, है। अच्छा ये दोनों एंगल कौन से हैं, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल हैं, बिल्कुल है। अगर ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल इक्वल होंगे तो क्या एबीसीडी के पैरेलल होगा कि नहीं होगा, बिल्कुल होगा। तो हम क्या लिख देंगे, since angle 1 is equal to angle 4, therefore, therefore क्या लिखेंगे, A B parallel to C D। और रीजन क्या लिखेंगे, रीजन, तो रीजन हम ये लिख देंगे alternate interior angles are equal, alternate interior angles are equal, alternate interior angles are equal. कहीं लाइंस एंड एंगल्स भूल तो नहीं गए आप लोग? अगर आपको लाइंस एंड एंगल याद होगा तो मैंने ये चीजें पढ़ाई थी आप लोगों को कि अगर ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल इक्वल होता है तो लाइंस पैरेलल होते हैं, और अगर लाइंस पैरेलल होते हैं तो ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल इक्वल होते हैं। बेसिकली ये दोनों स्टेटमेंट एक दूसरे के ऑपोजिट है पर होल्ड दोनों करते हैं। अगर इंटीरियर एंगल इक्वल है तो लाइंस पैरेलल है, और अगर लाइंस पैरेलल है तो इंटीरियर एंगल क्या है, इक्वल है। तो यहां पे इंटीरियर एंगल इक्वल थे तो लाइंस क्या होंगे, लाइंस पैरेलल होंगे। ये पहली बात हमने कर ली। अभी हमने दूसरी बात भी करी थी, क्या की थी हमने कि हमारा जो एंगल 2 है ना वो एंगल 3 के इक्वल है। अब ये एंगल 2 जो है एंगल 3 के इक्वल है, देखो इसको हम कैसे यूज करेंगे। तो एक है हमारे पास ऊपर ये वाला साइड क्या रहा, ये वाला साइड हमारे पास एडी है, और यहां पे कौन सा साइड है, इस बी को जरा ऊपर बना देते हैं वरना कंफ्यूज हो जाएंगे हम। और एक साइड हमारे पास ये बीसी है, अरे बी कहां गया, बी थोड़ा नीचे बन गया, ये हमारे पास बी है, ये हमारे पास सी है, और इसमें जो है आपके पास ये हो गया आपका बेसिकली डायगोनल कह लो या ट्रांसवर्सल कह लो। ये है आपके पास कौन सा एंगल, ये है आपके पास एंगल 2, और ये कौन सा एंगल है, ये है आपके पास एंगल 3। अच्छा एंगल 2 एंगल 3 के इक्वल था क्या, बिल्कुल था। वापस से वही बात, आपका जो एडी है वो किसके पैरेलल हो जाएगा, वो बीसी के पैरेलल होगा। क्यों होगा एडी बीसी के पैरेलल, तो आपका ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल क्या थे, इक्वल थे, तो ब्रैकेट में लिख दोगे alternate interior alternate interior angles are equal, alternate interior angles are equal, ऐसा आप जाके ब्रैकेट में लिख देंगे। अब ये जो भी चीजें आपने लिखी, हमारे पास दो बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें आई। पहली बात तो ये आई कि एबी जो है सीडी के पैरेलल है, और दूसरी बात ये आई कि एडी जो है वो बीसी के पैरेलल है। तो इससे हम क्या डिराइव कर सकते हैं वो सुनिए। हमने क्या क्या डिसाइड किया, हमने ये डिसाइड किया या हमने ये डिराइव किया कि एबीसीडी जो आपका क्वाड्रिलेटरल था, इसमें हमने दो बातें पता करी। पहली बात कौन से पता कर ली, पहली बात हमने ये पता कर ली कि हमारा जो एबी है वो सीडी के पैरेलल है, बिल्कुल हमने पता कर लिया। और दूसरी बात हमने ये पता कर ली कि हमारा एडी जो है वो बीसी के पैरेलल है। ये दोनों बातें पता कर ली ना, बिल्कुल पता कर ली। First AB parallel to CD and दूसरी बात एडी पैरेलल टू बीसी। अब मुझे ये बताओ, जब ऑपोजिट साइड्स पैरेलल होते हैं तो क्या वो क्वाड्रिलेटरल Parallelogram होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल होगा। इनफैक्ट यही तो डेफिनेशन था। किसका डेफिनेशन था? आपके Parallelogram का डेफिनेशन। तो आप क्या लिखोगे? Since opposite sides are parallel, since opposite, since opposite sides are parallel, ऐसा लिखना पूरा, since opposite sides are parallel hence, since opposite sides are parallel hence ABCD is a parallelogram, hence ABCD is a parallelogram. अगर ये पूरा स्टेटमेंट आप लिखते हो फिर कोई टेंशन की बात नहीं है, फिर आपको पूरे नंबर मिलेंगे। क्या यही चीज हमें प्रूफ करनी थी? तो जी हाँ, यही चीज तो हमें प्रूफ करनी थी कि एबीसीडी क्या है, Parallelogram है। बड़ा लंबा प्रूफ था, कंफ्यूज हो गए, कोई बात नहीं, सारे स्टेप्स मैं आपको वापस से दिखा देता हूं, कोई टेंशन की बात नहीं है। देख लो सारे स्टेप्स, बड़े सिंपल से स्टेप्स है, स्टेप्स टफ नहीं है, बस आपको एक एक करके चीजें देखनी है। तो देखो क्या स्टेटमेंट था। स्टेटमेंट ये था कि अगर ऑपोजिट साइड्स इक्वल हैं किसी भी क्वाड्रिलेटरल के तो क्वाड्रिलेटरल क्या होगा, तो वो क्वाड्रिलेटरल एक Parallelogram होगा। ये स्टेटमेंट था। हमने प्रूफ कैसे स्टार्ट किया? हमने प्रूफ कुछ ऐसे स्टार्ट किया कि ठीक है भाई, ये आपके पास एक क्वाड्रिलेटरल हो गया एबीसीडी, कोई बात नहीं, इसमें आपके ऑपोजिट साइड इक्वल हैं तो मैंने दोनों ऑपोजिट साइड्स को ऐसे इक्वल लिख दिया। तो हमें प्रूव ये करना था, कंस्ट्रक्शन कर लिया हमने डायगोनल एसी का, तो हमने दो ट्रायंगल चूज कर लिए थे ए बी सी, और दूसरा ट्रायंगल हमने चूज कर लिया था सी डी ए। तो इन दोनों ट्रायंगल में हमने कौन सा लगाया property, side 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 congruency का। तो साइड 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 कॉन्ग्रुएंसी से हम ये कह सकते हैं कि ट्रायंगल एबीसी जो है ट्रायंगल सी डी ए के कॉन्ग्रुएंट होगा। उसके बाद मैंने क्या लगाया, मैंने सीपीसीटी लगाया, corresponding parts of congruent triangle, जो कि क्या कहता है, जो कि ये कहता है कि एंगल बी ए सी जो होगा एंगल डीसीए के बराबर होगा, यानी कि एंगल 1 जो है एंगल 4 के बराबर होगा। सिमिलरली मैंने एंगल 3 और एंगल 2 को आपस में बराबर कर लिया। इसके बाद मैंने ये बोला कि अगर एंगल 1 एंगल 4 के बराबर है, इसका मतलब ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स के कारण एबी तो सीडी के पैरेलल होना ही पड़ेगा। सिमिलरली मैंने ये बोला कि अगर एंगल 2 एंगल 3 के बराबर है तो ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल के कारण एडी को बीसी के पैरेलल होना ही पड़ेगा। अब जब हमारा एबीसीडी के पैरेलल हो गया है, एडी बीसी के पैरेलल हो गया है, तो क्या हम ये पूरा स्टेटमेंट नहीं कह सकते क्या कि since opposite sides are parallel hence ABCD is what, ABCD is a parallelogram. तो ये पूरा स्टेटमेंट आपको लिखना है। आपको मैं वापस से बता देता हूं कि कैसे कैसे पॉज करके क्या क्या लिखना, जिससे एग्जाम में अगर ऐसा प्रूफ आए तो कहीं पे कुछ भी गलती आपसे ना हो। तो कहां से स्टार्ट करना है, आपको स्टार्ट करना है थ्योरम 8.3 से। पहले उसका क्या लिखना है, पहले उसका स्टेटमेंट लिखना है। तो स्टेटमेंट लिखने के बाद डायग्राम बनाने के बाद थोड़ा ऐसा समझा देना है कि भाई कहना क्या चाहता है। और उसके बाद क्या लिखोगे आप, उसके बाद गिवन टू प्रूफ डायग्राम, ये पूरा कंस्ट्रक्शन, ये प्रूफ लिखना, पॉज करके लिख लो, अभी लिख लो, बाद में मत लिखने के सोचना। फिर ये दूसरा पेज आपको सब कुछ लिखना है कि भाई कैसे क्या कौन सा एंगल इक्वल है। और फिर तीसरा पेज आपको ये पूरा लिखना है, और जब ये लिख लो तो फिर चौथे पेज पे आ जाओ, ये लिख लो, तो आपका प्रूफ जो है वो हो चुका है खत्म। अगर इस तरीके से प्रूफ करोगे ना तो भाई टीचर को भी लगेगा कि भाई आप जो है class 9th में आ चुके हैं और आपको जो प्रूफ के क्वेश्चंस हैं वो भी आते हैं दमदार तरीके से, और आप जो है एकदम एग्जाम में पूरे नंबर लाने के लिए रेडी हो। लेकिन अगर ये सारी बातें नहीं लिखते हो तो टीचर नंबर तो काटेगा ही काटेगा, साथ में टीचर को लगेगा कि भाई बच्चे को तो कुछ आता ही नहीं है। चलो अब आते हैं हम थ्योरम 8.4 पे। क्या कहता है थ्योरम 8.4? थ्योरम 8.4 ये कहता है कि एक parallelogram में ऑपोजिट एंगल्स जो होते हैं वो हमेशा इक्वल होते हैं। तो इसको प्रूव कर लेते हैं, पहले मैं आपको समझा देता हूं और फिर हम इसका प्रूफ देख लेते हैं। तो पहले तो हम parallelogram बना लेते हैं। तो मान लो ये हमारे पास parallelogram है ए बी सी डी, है ना। तो इसमें कौन कौन से एंगल ऑपोजिट है, तो देखो एक एंगल ये है और एक एंगल ये है, है ना, और दूसरा एंगल है ये बी वाले और फिर है आपके डी वाले, बिल्कुल। तो ये थ्योरम ये कहता है कि आपका एंगल ए जो है वो एंगल सी के इक्वल होगा, पहली बात। और दूसरी बात ये कहता है कि जो आपका एंगल बी है वो एंगल डी के इक्वल होगा। यही है आपके थ्योरम का मेन इंपॉर्टेंट कि opposite angles in a quadrilateral, in a parallelogram are equal, यानी कि एंगल ए हमेशा किसके बराबर होगा, एंगल सी के बराबर होगा, और एंगल बी हमेशा किसके बराबर होगा, एंगल डी के बराबर होगा। ये स्टेटमेंट अगर आपको गिवन है यानी कि भाई आपका थ्योरम 8.4 आपको समझ आ चुका है। अब बात बचती है कि इस थ्योरम को हम प्रूफ कैसे करें, तो चलो इसका प्रूफ भी हम फटाफट डिस्कस कर लेते हैं। इसके प्रूफ के समय में भी हम थ्योरम 8.1 का ही डायरेक्ट यूज करने वाले हैं। चलो देख लेते हैं। पहले डायग्राम बना ले लो, हमने पहले डायग्राम बना लिया। इस बार हमें parallelogram गिवन है तो ए बी सी डी हमेशा बना लेते हैं, और parallelogram गिवन है ना, तो देखो ये इसके पैरेलल हो गया, इसको मैंने एरो से दिखा दिया, और ये इसके पैरेलल हो गया, मैंने इसको भी एरो से दिखा दिया। तो क्या गिवन है, पहले गिवन लिख लेते हैं। तो गिवन है हमारे पास सबसे पहला क्या, parallelogram A B C D. तो लिख लेते हैं क्या गिवन है, parallelogram, parallelogram कौन सा parallelogram गिवन है, एबीसीडी वाला parallelogram हमको गिवन है। बहुत बढ़िया। अब हमें प्रूफ क्या करना है, तो प्रूफ क्या करना है, टू प्रूफ। तो प्रूफ भाई हमें यह करना है कि एंगल ए जो है वो एंगल सी के बराबर है, ये पहली चीज प्रूफ करनी है। और दूसरी चीज हमें ये प्रूफ करनी है कि एंगल बी जो है वो एंगल डी के इक्वल है, ऑपोजिट एंगल्स आर इक्वल. तो अब प्रूफ से स्टार्ट करते हैं। प्रूफ में जैसा कि मैंने आपको बताया था कि हम थ्योरम 8.1 का यूज करेंगे, तो हम यूज करते हैं कि we know that, we know that, क्या जानते हैं हम, we know that By theorem 8.1, by theorem 8.1 क्या कहता था theorem 8.1 कि क्या कहता था theorem 8.1? Diagonal of a parallelogram divides the parallelogram into two congruent triangle. तो लिख देते हैं diagonal of a parallelogram, diagonal of a parallelogram, diagonal of a parallelogram divides the parallelogram. पूरा लिखना, diagonal of a parallelogram divides the parallelogram, divides the parallelogram. पूरे parallelogram को क्या करता है? डिवाइड करता है। किसमें? Divides the parallelogram into two congruent triangles, into two congruent triangle. ऐसा स्टेटमेंट आपको बार बार लिखना पड़ेगा वरना फिर दिक्कत होगी बच्चों, है ना। पूरा स्टेटमेंट लिखना कि भाई आपका theorem 8.1 क्या कहता था। तो ये कहता था theorem 8.1 कि diagonal of a parallelogram divides the parallelogram into two congruent triangles. तो दो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल में आपका डायगोनल जो है parallelogram को डिवाइड कर देता है। अब कैसे इसका यूज करेंगे, तो चलिए इसको अगले पेज पे देख लेते हैं। तो पहले तो डायग्राम बना लेते हैं। डायग्राम क्या था? डायग्राम था आपके पास ए बी सी डी। तो दो डायगोनल हो सकते हैं, या तो एक डायगोनल ए सी हो सकता है या तो एक डायगोनल बी डी हो सकता है। तो पहले मैं कौन सा डायगोनल ले लेता हूं? पहले मैं ए सी वाला डायगोनल ले लेता हूं। तो ए सी वाला डायगोनल को बनाना पड़ेगा, तो लो हमने बना दिया ए सी वाला डायगोनल। तो कौन सा दो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है भाई? तो ऐसा लिख दो, कंसिडरिंग डायगोनल एसी, कंसिडरिंग, भाई हमने कौन सा डायगोनल कंसीडर किया है? एसी वाला डायगोनल, कंसिडरिंग डायगोनल एसी। पूरा लिखना, हाफ हाफ में मत लिखना वरना गड़बड़ हो जाएगी। कौन सा डायगोनल लिया है आपने? आपने एसी वाला डायगोनल लिया है। तो जब आपने एसी वाला डायगोनल लिया तो कौन से दो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट होंगे? तो ट्रायंगल ए बी सी जो होगा कॉन्ग्रुएंट होगा। किसके कॉन्ग्रुएंट होगा? याद है ना ऑर्डर, सी डी ए के कॉन्ग्रुएंट होगा। बहुत बढ़िया। अब A B C C D A के कॉन्ग्रुएंट है, क्या मैं सीपीसीटी लगा सकता हूं? बिल्कुल लगा सकता हूं। तो मैं कहूंगा बाय सीपीसीटी। अब सीपीसीटी लगाऊंगा तो देखो इधर एंगल बी बीच में है, इधर एंगल डी बीच में है, तो मैं क्या ऐसा लिख सकता हूं कि angle B is equal to angle D? बिल्कुल लिख सकता हूं। और क्या ये चीज प्रूव करनी थी? हाँ प्रूव करनी थी, और हमने प्रूव कर दिया कि एंगल बी जो है आपका वो किसके बराबर है? वो एंगल डी के बराबर है। और ये मैंने कब प्रूफ किया? जब मैंने कौन सा डायगोनल कंसीडर किया? डायगोनल एसी कंसीडर किया। अब दूसरा भी डायगोनल हो सकता है, दूसरा डायगोनल क्या हो सकता है उसको बना लेते हैं पहले। तो ये है आपके पास parallelogram ABCD और दूसरा डायगोनल होता है आपके पास BD। तो हम क्या करेंगे भाई, हम कौन सा डायगोनल ले लेंगे इस बार? इस बार हम ले लेंगे डायगोनल BD। चलिए डायगोनल BD को हम ले लेते हैं। ले लिया हमने डायगोनल BD को, ये रहा आपका BD diagonal. अब BD diagonal जब आपने लिया है तो कौन से दो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट होंगे, तो आप वो आप चूज कर सकते हो। तो मैंने चूज कर लिया BAD, नाम दे दिया ट्रायंगल BAD। BAD किसके कॉन्ग्रुएंट होगा? क्या डीसीबी के कॉन्ग्रुएंट होगा? बिल्कुल होगा, आपको ऑर्डर याद होगा तो BAD congruent to triangle DCB। अब BAD अगर DCB के कॉन्ग्रुएंट है, वापस से वही बात, क्या हम सीपीसीटी लगा सकते हैं? बिल्कुल हम सीपीसीटी लगा सकते हैं। इधर देखो बीच में A है, इधर बीच में C है, क्या मैं एंगल A को एंगल C के बराबर लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकता हूं। क्या ये दूसरी चीज थी जो प्रूव करनी थी? बिल्कुल प्रूव करनी थी। तो हमने वो दोनों चीजें प्रूव कर ली है कि एंगल B जो है एंगल D के इक्वल है, एंगल A जो एंगल C के इक्वल है। तो लिख दो हेंस प्रूव्ड। क्या कर दिया आपने भाई? आपने जो है प्रूव कर दिया है। और ये प्रूव कैसे किया है आपने, या फिर कैसे किया है? सीपीसीटी की मदद से किया है। बेसिकली theoem 8.1 के यूज करते हुए प्रूव किया है। अब सारे स्टेप्स एक बार देख लो जिससे कहीं कोई कंफ्यूजन ना बचे। तो देख लो सारे स्टेप्स। तो भाई स्टेटमेंट ये कहता था कि एक parallelogram के अंदर ऑपोजिट एंगल्स क्या होते हैं? इक्वल होते हैं। तो पहले मैंने डायग्राम बना के समझाया कि इसका मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब ये होता है। उसके बाद मैंने ये बोला कि कोई बात नहीं, हम इसको प्रूव कर लेते हैं। तो हमने लिखा गिवन, तो गिवन था हमारे पास parallelogram एबीसीडी। प्रूफ करना था हमें कि एंगल ए जो है एंगल सी के इक्वल है, एंगल बी जो है एंगल डी के इक्वल है। मैंने आपको बोला कि आप क्या यूज करें, आप theoem 8.1 का यूज करें। theoem 8.1 ये क्या चाहता था कि डायगोनल जो होता है parallelogram का, parallelogram को दो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल में डिवाइड करता था। मैंने बोला दो डायगोनल होते हैं तो पहले डायगोनल कौन सा ले लो, पहला डायगोनल एसी ले लो। तो ये ले लिया मैंने एसी डायगोनल। तो जब एसी डायगोनल लिया होगा तो ये दोनों ट्रायंगल आपस में क्या होंगे, कॉन्ग्रुएंट होंगे। इसका मतलब एंगल बी जो है एंगल डी के बराबर होगा। और फिर जब मैंने डायगोनल बीडी ले लिया तो ये दोनों ट्रायंगल आपस में कॉन्ग्रुएंट होंगे। कैसे लेंगे, कैसे कॉन्ग्रुएंट करेंगे वो आप जानते हो। फिर सीपीसीटी लगाया तो ए जो है सी के बराबर होगा। तो हेंस जो है हमारा प्रूफ हो चुका है। तो वापस से याद रखना आप, आपको वीडियो पॉज करनी है जहां जहां पे आपको नए नए पेजेस दिखे और सारी बातें आपको लिखनी है। तो पहले कहां से लिखना है देख लो। तो पहले तो स्टेटमेंट लिख लेना, पूरा जो स्टेटमेंट है ये लो स्टेटमेंट लिख लेना, पूरा स्टेटमेंट लिखना, पूरा डायग्राम बनाना, ये एक्सप्लेन भी कर देना हो सके तो। और उसके बाद क्या करना, उसके बाद गिवन लिखना कि भाई क्या आपको गिवन था, क्या आपको डायग्राम बनाना था, क्या प्रूफ करना था और क्या प्रूफ किया है और कैसे प्रूफ किया है, वो सब लिखना। इसको लिखने के बाद आ जाना यहां पे, फिर वापस से पूरा डायग्राम बनाना इधर इधर दोनों को, और फिर ये सारी बातें लिखना। और ये सब जब कर लोगे ना तब जाके आपका प्रूफ खत्म होगा और तब जाके आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे। तो ये था बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन। आपके इस क्वेश्चन को हमने कर दिया है खत्म। क्वेश्चन नहीं, बेसिकली आपका theoem 8.4 था और उसका था ये प्रूफ। अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं किसको, अब हम डिस्कस करते हैं theoem 8.5 को। अब theoem 8.5 को तो डिस्कस कर लेंगे, पर समस्या कुछ ऐसी है कि वीडियो का लेंथ जो है थोड़ा ज्यादा ही बड़ा हो जाएगा। अब वीडियो का लेंथ ज्यादा बड़ा ना हो भाई, आपके लिए कंफर्टेबल हो ये सारे थ्योरम्स को पढ़ना आसानी से आप देख लो, इसलिए हम क्या करते हैं, बाकी जो थ्योरम्स है यानी कि 8.5 वाला theorem, 8.6, वाला थ्योरम और 8.7 वाला थ्योरम, इन तीनों थ्योरम्स का जो प्रूफ है और स्टेटमेंट है इसको मैं बना देता हूं पार्ट टू में, यानी कि इसी वीडियो का पार्ट टू आपको मिल जाएगा। यानी कि जो हम थ्योरम्स डिस्कस कर रहे थे ना 8.1 से लेकर 8.7, इसका आपको पार्ट टू मिल जाएगा, इसके नीचे ही मिल जाएगा, जहां पे आपका theorem 8.5 डिस्कस है, 8.6 डिस्कस है और 8.7 भी डिस्कस है। तो उस पार्ट में जाके आप उन थ्योरम्स का प्रूफ भी देख लीजिएगा। इस वीडियो में क्या डिस्कस कर लिया है, इस वीडियो में हमने 8.1, 8.2, 8.3 और 8.4 डिस्कस कर लिया। और ये हमारा कौन सा वीडियो था, यह हमारे क्वाड्रिलेटरल सीरीज का चौथा वाला वीडियो था। पांचवें वाले वीडियो में क्या मिल जाएगा आपको, 8.5, 8.6 और 8.7 का प्रूफ। तो चलिए एंड करते हैं इस वीडियो को, लेकिन जाइए मत, थोड़ा सा रुक जाइए भाई। जैसा कि आप जानते हो कि Magnet Brains के यूट्यूब चैनल पे इतना सारा कंटेंट है, अब इतने सारे कंटेंट में से आपको अपना पसंदीदा कंटेंट ढूंढने में कभी-कभार थोड़ी सी समस्याएं होती हैं। अब इस समस्या से बचने के लिए क्या करना है आपको, आपको जाना है Magnet Brains के वेबसाइट पे। जब आप Magnet Brains के वेबसाइट पे जाते हो, पहले जाना कैसे है तो गूगल क्रोम खोलना है, उसमें टाइप करना है www.magnetbrains.com। जब ऐसा आप टाइप करोगे तो Magnet Brains का वेबसाइट खुलेगा जिस पे लिखा रहता है India's number 100% free online education platform. यहां पे आपको एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज में क्लिक करना है। जब आप एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज में क्लिक करोगे तो एक नया विंडो खुलेगा जहां पे मेरी पिक्चर रहेगी और यहां पे जो भी बुक मैं कवर कर रहा हूं वो बुक आपको मिल जाएगी। उसके नीचे वॉच नाउ का ऑप्शन रहता है, आप वॉच नाउ के ऑप्शन को क्लिक कर दो। जब आप वॉच नाउ के ऑप्शन को क्लिक करते हो तो एक और विंडो खुल जाता है जहां पे मैं जो भी चीजें पढ़ा रहा हूं वो आपको मिल जाएगा। अब मान लो इसके अंदर कोई पर्टिकुलर टॉपिक आपको पढ़ना है, जैसे पॉलिनोमियल्स का इंट्रोडक्शन पढ़ना है, तो पॉलिनोमियल्स के इंट्रोडक्शन वाले वीडियो पे आप क्लिक करोगे। जब वहां पे क्लिक करोगे ना तो एक और नई वीडियो खुलेगी जहां पे मैं आपको पढ़ाते दिख जाऊंगा। अब मान लो इसकी नेक्स्ट वीडियो देखनी है तो नेक्स्ट वीडियो पे क्लिक कर देना और फिर जो है अगली वीडियो आपको मिल जाएगी। और इस तरीके से जो भी चीजें आप पढ़ना चाहते हो पढ़ सकते हो। अब पीछे क्या है, चीजें हिंदी में लिखी हैं और यही एक नया इनिशिएटिव है जो Magnet Brains ने स्टार्ट किया है। बेसिकली Magnet Brains आपके लिए लेके आया है Magnet Brains Hindi YouTube channel. आप में से कुछ बच्चे हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के रहते हैं, हिंदी मीडियम के रहते हैं, तो आपको ये सारी चीजें समझने में जो टर्म्स रहते हैं इंग्लिश के बड़ी समस्या होती है, पर कोई बात नहीं, अब टेंशन की बात खत्म हो चुकी है। आप Magnet Brains यूट्यूब पे हिंदी में जाइए और वहां पे आपको यही सब कंटेंट किसमें मिलेगा, हिंदी में मिलेगा, तो do check out that channel. चलिए अब लास्ट बात भाई, आप जानते हैं कि Magnet Brains आपको प्रोवाइड करता है 100% free education, quality education without any charge, ये तो आप जानते ही हो। और ऑन your behalf आप क्या कर सकते हो, तो आप हमारे वीडियोस को लाइक कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, साथ में इन वीडियोस को शेयर भी कर सकते हो, जिससे आपके और भी दोस्त ये सारी चीजें, अच्छी चीजें पढ़ पाएं। और लास्ट में कमेंट जरूर कीजिएगा, जिससे आपके रिएक्शंस मैं देख पाऊं और समझ पाऊं कि भाई कहां पे एज अ टीचर मुझे सुधार की जरूरत है। So thank you so much for watching this video.